सभी को राम राम। आज संडे है और मैं आप लोगों को हर बार की तरह न्यूज़ बताने वाला हूं। पिछले लगभग 2 हफ्ते से काफ़ी एक पर्सनल रीज़न की वजह से बिजी चल रहा था, तो मैं काम ही नहीं कर पाया, अपने ऑफिस ही नहीं आ पा रहा था। लेकिन अभी आके थोड़ा समय मिला है तो आज संडे वाले वीडियो से वापस से काम की शुरुआत की है और कोशिश रहेगी कि पहले की तरह ही रेगुलर वीडियोज़ आपको वापस से मिलना शुरू हो जाए। 2 संडे की न्यूज़ इकट्ठी हो गई है, मतलब कि 2 हफ्ते की न्यूज़ हो गई है, तो ये वीडियो थोड़ा लेंदी हो सकता है, तो थोड़ा संयम बनाए रखना। शुरू करें। tata पावर ने हिंदुस्तान पेट्रोलियम के साथ हाथ मिला लिया है। इसके साथ मिलकर ये चार्जिंग स्टेशन अपने इंस्टॉल करने वाले हैं। पहले से ही tata पावर के पास लगभग 500 से भी ज़्यादा चार्जिंग स्टेशंस हैं और हिंदुस्तान पेट्रोलियम के पूरे इंडिया में 18,000 से भी ज़्यादा आउटलेट्स हैं। तो इस तरह से ये लोग धीरे धीरे चार्जिंग स्टेशंस इंस्टॉल करने वाले हैं। नेक्स्ट जनरेशन Audi RS3 को अनवील कर दिया गया है। ये 0 to 100 kilometre per hour की स्पीड को सिर्फ 3.8 सेकंड्स में अचीव कर लेती है। 290 किलोमीटर पर आवर की इसकी टॉप स्पीड है। इसमें 2.5 लीटर टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन मिलता है जो 400 bhp की पावर जनरेट करता है और 500 Nm का टॉर्क। हाल फिलहाल इंडिया आने की इसकी कोई न्यूज़ नहीं है, चांसेस जरूर हैं लेकिन ऑफिशियल न्यूज़ कोई नहीं है। 19 जुलाई को पार्लियामेंट में मिली जानकारी के हिसाब से फाइनेंशियल ईयर 2021 में पेट्रोल और डीजल के ऊपर जो एक्साइज ड्यूटी लगती है, उस एक्साइज ड्यूटी से सेंटर ने 3,34,894 करोड़ रुपए इकट्ठा किए हैं। मैं आपको बता दूं कि फाइनेंशियल ईयर 2021 में सेंटर ने पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस को 70 बार से भी ज्यादा बार बढ़ाया है और फाइनेंशियल ईयर 2020 के कंपैरिजन में एक्साइज ड्यूटी को लगभग 88% तक बढ़ा दिया गया है। तो भाई mercedes बेंज ने अनाउंस किया है कि 2030 तक ये फुली इलेक्ट्रिक हो जाएंगे, सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ियां ही खरीदा और बेचा करेंगे, सॉरी बेचा करेंगे, खरीदेंगे क्या। तो सिर्फ कंपनीज ही नहीं, हर कोई इलेक्ट्रिफिकेशन के ऊपर जा रहा है। mercedes बेंज को खुद को इलेक्ट्रीफाई करने में लगभग 3.5 लाख करोड़ रुपए का खर्चा करना पड़ेगा, तो ये एक अलग खर्चा है इन कंपनीज के लिए। ford वालों ने फीगो के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन को लॉन्च किया है। इसमें 2 वेरिएंट मिलते हैं आपको, एक तो है टाइटेनियम जो 7.75 लाख रुपीस का मिल जाता है, दूसरा है टाइटेनियम प्लस जो 8.2 लाख रुपीस का मिलता है। बीच में काफ़ी सारी न्यूज़ आ रही थी ford वाले इंडिया छोड़ के जाने वाले हैं ये और वो, ऐसा कुछ भी नहीं है। इन्होंने ऊपर से एक नया ट्रांसमिशन और लॉन्च कर दिया, अगर जाने का होता तो ऐसा ना करते। तो ये कहीं ना कहीं एक ऑफिशियल कंफर्मेशन है कि भाई अभी तो ये लोग नहीं जाने वाले। हालांकि ये एक दो कंपनीज के साथ और टाई अप करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, ये खबर जरूर है, लेकिन छोड़ के तो नहीं जाने वाले हाल फिलहाल। बाकी मैं इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाने वाला था लेकिन स्किप हो गया, वो दोबारा से बनाऊंगा जिसमें मैं कंफर्म करूंगा ford वालों से, उसके बाद आप लोगों को जानकारी दूंगा कि ये लोग जाने वाले हैं या नहीं।
इसमें टॉर्क कन्वर्टर गियर बॉक्स मिलता है, CVT या DCT नहीं है। ये अच्छा ही है, टॉर्क कन्वर्टर दिया इन्होंने, उससे प्राइसेस भी सही बने रहेंगे और मेंटेन करने में दिक्कत नहीं आएगी। वही वाला पुराना वाला ही 1.2 लीटर 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन है, कोई नया पेट्रोल इंजन इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है। इंडिया में क्रिप्टो करेंसी खरीदनी हो, बेचनी हो, ट्रेडिंग करनी हो या फिर होल्ड करना हो, सब कुछ लीगल है। गवर्नमेंट ने इसके खिलाफ कोई भी लॉ पास नहीं किया है। यही वजह है कि बड़े से बड़ा बिजनेसमैन, सेलिब्रिटी या फिर पॉलिटिशियन, हर किसी ने क्रिप्टो में पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है। अगर आप भी इसमें पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो लेकिन आप एक बिगिनर हैं, आपको क्रिप्टो करेंसी के बारे में कोई ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो आपके लिए सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है India's simplest bitcoin app CoinDCX को। इस ऐप को यूज करना काफ़ी आसान है। फिर आपको चाहे क्रिप्टो करेंसी खरीदना हो, बेचना हो, अपना अकाउंट रजिस्टर करना हो, KYC करानी हो, बैंक अकाउंट लिंक करना हो, कुछ भी करना हो, इस ऐप पे सब कुछ काफ़ी आसान है। कोई ज़रूरत नहीं हज़ारों या फिर लाखों डिपॉजिट करने की, आप कम से कम 100 रुपये भी डिपॉजिट कर सकते हैं और कम से कम 10 रुपये भी इन्वेस्ट कर सकते हैं किसी भी क्रिप्टो करेंसी में। अगर आपको नहीं पता कि कैसे पैसा इन्वेस्ट करना है, क्रिप्टो के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, तो आप इनके DCX lend platform पर जाकर ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं। इस ऐप पर जो आपका फंड रहता है, पैसा रहता है, वो कंप्लीटली सेफ रहता है और इंश्योर्ड होता है बिटगो से, जो कि इनके कस्टडियन है। इतना ही नहीं, ये एक ISO certified app है, सभी रूल्स एंड रेगुलेशन बराबर फॉलो करती है, जैसे कि KYC या फिर AML processors. तो फिर चिंता कैसी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप जाइए और वहां से इस ऐप को अभी के अभी डाउनलोड करिए। honda वाले कुछ समय पहले HRV को इंडिया में लॉन्च करने का प्लान कर रहे थे, लेकिन उन्होंने ये प्लान हटा दिया, कैंसिल कर दिया। अब ये लोग honda सिटी के ऊपर बेस्ड एक नई mid size compact SUV launch करने वाले हैं। अगले साल के आखिर तक जहां तक ये लॉन्च कर देंगे। तो honda को बहुत ज़रूरत है कुछ नए प्रोडक्ट्स इंडिया में लॉन्च करने की। इनका हाल फिलहाल कोई ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं है और एक आध दो गाड़ियां तो ये जो चल रही थी सिविक और CRV वो डिसकंटिन्यू भी कर चुके हैं। तो उन्हें ज़रूरत है कुछ नए प्रोडक्ट्स इंडिया में लाने की। ये जो SUV होगी इसका नाम honda एलिवेट होगा या कहूँ हो सकता है। audi ने ई-ट्रॉन और ई-ट्रॉन स्पोर्टबैक को लॉन्च कर दिया है। 1 करोड़ से शुरू होकर ये 1 करोड़ 18 लाख रुपए तक की मिलती है। अगर आप इसे बुक करना चाहते हो तो ऑनलाइन करवा सकते हो 5 लाख रुपए की बुकिंग अमाउंट से। ऑफलाइन अभी इसका कुछ नहीं है। इसमें एक तो ऑप्शन मिलता है 71 किलोवाट आवर की बैटरी के साथ, जिसकी रेंज है 379 किलोमीटर। दूसरा ऑप्शन है 95 किलोवाट आवर की बैटरी के साथ, जिसकी रेंज है 484 किलोमीटर। फेम 2 स्कीम के तहत 350 नए चार्जिंग स्टेशंस पूरे इंडिया में इंस्टॉल किए गए हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बोला कि ना सिर्फ कंपनीज, संस्थाएं और गवर्नमेंट भी, हर कोई इलेक्ट्रिफिकेशन की तरफ जा रहा है। इन 350 चार्जिंग स्टेशंस में से चंडीगढ़ में 48 हैं, दिल्ली में 94 हैं, जयपुर में 49 हैं, बेंगलुरु में 45 हैं, रांची में 29, लखनऊ में सिर्फ एक है, गोवा में 17, हैदराबाद में 50, आगरा में 10 और शिमला में भी 7 खोले गए हैं।
पोर्शे मैकान के फेसलिफ्ट को रिवील किया गया है। ये इंडिया आ सकती है, कब आएगी नहीं पता, बट आ सकती है। tata सफारी को लॉन्च हुए लगभग 4 से 5 महीने हो चुके हैं और इतने टाइम में ये 10,000 से भी ज़्यादा बनाई चुकी है और बेची जा चुकी है। तो ये माइलस्टोन इसने tata की गाड़ी होने के हिसाब से काफ़ी जल्दी अचीव कर लिया। volkswagen टिगुआन जो 5 सीटर वेरिएंट था इसका, वो वापस से इंडिया में लॉन्च होने वाला है एक फेसलिफ्ट के साथ। ये इस साल के आखिर तक लॉन्च होगा। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि टिगुआन को लगभग एक साल पहले डिसकंटिन्यू कर दिया था और उसकी जगह इसके 7 seater version Tiguan all space को लॉन्च कर दिया था। अब वापस से 5 सीटर वर्जन को लाया जा रहा है। इसमें 2 litre 4 cylinder turbocharge petrol engine मिला करेगा जो लगभग 190 bhp powerful होगा और 320 Nm का टॉर्क जनरेट किया करेगा। टियागो एनर्जी आपने नाम सुना होगा, पहले भी लॉन्च हो चुकी है। इसका अपडेटेड वर्जन 4 अगस्त को इंडिया में लॉन्च होने वाला है। इसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलने वाले। एक fully loaded single variant launch किया जाएगा। इसमें मैनुअल ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन ऑप्शन आपको मिला करेंगे। क्रेटा का फेसलिफ्ट टेस्ट करते हुए देखा गया है। हाल फिलहाल तो ये इंडिया में नहीं आने वाला, अगले साल के आखिर तक बहुत मुश्किल है, 2023 तक ही ये इंडिया में आएगा। पहले इसे चाइना वगैरह में ही लॉन्च किया जाएगा। इस फेसलिफ्ट की सबसे खास बात यह है कि इसकी जो फ्रंट प्रोफाइल है उसको पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया है। वो इंस्पायर्ड है नेक्स्ट जनरेशन टूसॉन से, जिस वजह से ये गाड़ी देखने में काफ़ी ज़्यादा बेहतर लगने लगी है पहले से। आगे बढ़े तो टेस्ला वाले इंडिया आने वाले हैं, आपको पता है, लेकिन शुरुआत में वो इस मार्केट का रिस्पॉन्स चेक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे, मतलब कि अपनी फैक्ट्री खोलेंगे। गवर्नमेंट काफ़ी कोशिश कर रही है कि ये लोग यहाँ पर अपना प्लांट शुरू कर लें, उनको लैंड फ्री में दे रही है, हर स्टेट अपनी तरफ से मदद कर रहा है, गवर्नमेंट मदद कर रही है, जो टैक्स वगैरह देने पड़ते हैं उसके लिए छूट दे रही है। तो टेस्ला वालों ने कहा है कि हम पहले यहाँ पर गाड़ियाँ इंपोर्ट करके लाएंगे, उस पर एक्साइज ड्यूटी आप लोग कम दीजिएगा और उसके बाद हम देखेंगे कि हमारी इंपोर्टेड गाड़ियाँ बिक रही हैं या नहीं, फिर अपनी फैक्ट्री को इंस्टॉल करेंगे। इसका वैसे मॉडल 3 सबसे पहले लॉन्च होने वाला है जो लगभग 60-65 लाख रुपए का इंडिया में मिला करेगा। अब इतने बजट की गाड़ी यहाँ पर कितने लोग खरीदेंगे पता नहीं, इंडिया है, मार्केट समझना बहुत मुश्किल है। honda अमेज का फेसलिफ्ट 17 अगस्त को लॉन्च होने वाला है। इसकी कोई इमेज अभी तक निकल कर नहीं आई है, तो कोई अंदाजा नहीं है कि एग्जैक्टली वो कैसा दिखेगा। वैसे honda वाले कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं करते हैं फेसलिफ्ट में। सबसे बड़ा चेंज जो है इस गाड़ी में ज़रूरत है वो है इसके हेडलैम्प्स काफ़ी कमज़ोर हैं। जहाँ तक है प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स या LED headlamps जो भी है वो इस गाड़ी में होने चाहिए। इसके अलावा क्या क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं, थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस होंगे, इसके अलावा और कुछ नया नहीं मिलने वाला इस गाड़ी में।
आगे बढ़े तो hyundai वालों ने फाइनली वो करने वाले हैं जो असल में मैं चाह रहा था काफ़ी लंबे समय से, वो कि इनकी एक भी MUV India में नहीं है जो कि होनी चाहिए। सिर्फ अर्टिगा ही सेगमेंट में चलती है और वही खरीदी जाती है, उसी को रिस्पॉन्स मिलता है, कोई कंपटीशन तगड़ा है नहीं अर्टिगा के पास। अब hyundai वाले अगर MUV launch करते हैं तो अर्टिगा को कंपटीशन मिलेगा। ये MUV जो है सबसे पहले इंडोनेशिया में लॉन्च की जाएगी, उसके बाद अगले साल इंडिया में आ जाएगी। इसका नाम स्टारगेजर होगा और अर्टिगा की सेगमेंट में ही लॉन्च होगी, उससे महंगी नहीं होगी। इसी के साथ में अगले साल ही kia वाले भी एक MUV launch करेंगे जिसका नाम होगा KY। तो ये दोनों कंपनियां चलती हैं एक साथ हैं, क्रेटा तो सेल्टॉस, वेन्यू तो सोनेट और अब स्टारगेजर तो KY। तो करते रहते हैं लोग अपने हिसाब से। न्यू Mercedes Benz S680 guard को अनवील कर दिया गया है। इसमें 6 लीटर ट्विन टर्बोचार्ज्ड V12 engine मिलता है जो 640 bhp की पावर जनरेट करता है और 830 Nm का टॉर्क। Volkswagen टाइगुन की बुकिंग्स अगले महीने से स्टार्ट होने वाली हैं, ऐसी खबर लगी है। ये कुशैक की सेगमेंट की ही गाड़ी है, इसमें कुशैक वाले ही 1 लीटर और 1.5 लीटर इंजन मिला करेंगे। सिर्फ पेट्रोल में लॉन्च होगी, Volkswagen की है तो सब पेट्रोल ही मिलेगा। देखते हैं कितना रिस्पॉन्स मिलता है इसको। Volkswagen की ही एक SUV कूप वर्जन है टाइगो, उसे रिवील किया गया है ग्लोबली। इसमें भी दो तरह के पेट्रोल इंजन मिलते हैं, एक है 1 लीटर 3 सिलेंडर, दूसरा है 1.5 लीटर 4 सिलेंडर। इंडिया में आने की अभी तक इसकी कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है, लेकिन जिस हिसाब से Volkswagen वाले एक के बाद एक SUVs launch कर रहे हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये गाड़ी आज नहीं तो कल इंडिया में आएगी। मैकलेरन 765 LT spider को भी रिवील कर दिया गया है। इसमें 4 लीटर ट्विन टर्बोचार्ज्ड इंजन मिलता है जो 765 bhp की पावर जनरेट करता है और 800 Nm का टॉर्क। रॉयल एनफील्ड हिमालयन थोड़े बहुत चेंजेस के साथ टेस्ट करते हुए देखी गई है, तो मतलब है कि जल्दी ही ये लॉन्च भी होने वाली है। इसकी जो विंड स्क्रीन है वो हटा दी गई है, हो सकता है हटाई है या नहीं हटाई है, पर इस इमेज में तो लग रहा है कि वो हटा दी गई है। जो can holders हैं वो हटा दिए गए हैं और थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस किए गए हैं। बेनेली 500 2C को लॉन्च कर दिया गया है। इसमें 500 सीसी का पैरेलल ट्विन मोटर इंजन मिलता है जो 47.5 bhp की पावर जनरेट करता है और 46 Nm का टॉर्क। Yamaha YZF R15 V4 को भी टेस्ट करते हुए देखा गया है, ये इस साल के आखिर तक लॉन्च हो जाएगी। अपडेटेड हीरो मैस्ट्रो Edge 125 को लॉन्च किया गया है। ये 72,250 रुपये से शुरू होकर 80,750 रुपये तक की मिल जाती है। Yamaha Fascino 125 hybrid को भी लॉन्च कर दिया गया है 70,000 रुपीस में। डुकाटी मल्टीस्ट्रेडा V4 को भी लॉन्च कर दिया गया है 19 लाख रुपीस में। इसमें V4 engine मिलता है, वो 170 bhp की पावर जनरेट करता है और 125 Nm का टॉर्क।
पावर तो काफ़ी अच्छी है, सफारी जैसी। Yamaha FZ25 के मोटो GP addition को लॉन्च किया गया है 1.37 लाख रुपीस में। मैकेनिकल चेंज कोई भी नहीं है, बस सिर्फ एक स्पोर्टी चेंजेस किए गए हैं। हीरो ग्लैमर एक्सटेक को ब्लूटूथ के साथ लॉन्च किया गया है 78,900 रुपीस में। नेक्स्ट जनरेशन सेलेरियो इस साल के आखिर में लॉन्च होने वाली है, आप सबको पता है, और उस लॉन्च की तैयारियां बड़ी जोरों शोरों से चल रही हैं। इसके लिए एक TVC मतलब कि एडवर्टीजमेंट शूट किया जा रहा था, वहीं पर इस गाड़ी को देख लिया गया, इमेजेस देख ली गई तो वो लीक हो गई हैं। इसकी डिज़ाइन कंप्लीटली रिवील हो चुकी है, आप अपनी इमेज स्क्रीन पर देख पा रहे होगे। काफ़ी उम्मीदें थी सेलेरियो से, नेक्स्ट जनरेशन सेलेरियो से, होती भी हैं और होनी भी चाहिए, बट इसकी डिज़ाइन देखकर लगता है कि भाई पुरानी वाली ही ठीक थी। बाकी लुक्स के मामले में हर किसी की अपनी अपनी पसंद होती है, हो सकता है आपको ये ज़्यादा बेहतर भी लग रही हो। XUV 700 की बात करें तो इससे संबंधित काफ़ी सारी न्यूज़ मिली हैं, हर हफ्ते 2-3 न्यूज़ आती आती हैं, इस बार भी ऐसे ही कुछ हुआ है। सबसे पहली न्यूज़ तो ये है कि इसके एक्सटीरियर को रिवील की मतलब किया तो नहीं गया है, बट लीक हुआ है, जिसमें आप इसका फ्रंट, साइड, रियर तीनों चीज़ें क्लियरली देख सकते हो। ये टॉप वेरिएंट नहीं है, इसमें क्रोम वर्क ज़्यादा नहीं नजर आ रहा है, तो ये टॉप वेरिएंट तो नहीं है, लेकिन हाँ मिड वेरिएंट कोई होगा। डिज़ाइन साफ साफ समझ में आ रही है कैसी दिखने वाली है। जो शेप है काफ़ी हद तक अल्ट्रा G4 जैसा दिख रहा है। mahindra वालों ने ऑफिशियली इसके इंटीरियर को पार्शियली रिवील किया है एक वीडियो में, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होगे। इसमें टच स्क्रीन जो है, इंफोटेनमेंट सिस्टम वो दिख रहा है, स्टीयरिंग दिख रही है और हल्का सा इंटीरियर दिख रहा है, एक अंदाज़ा तो आप ले ही सकते हो। और XUV 700 के साथ mahindra अपने लोगों को भी बदलने वाला है, लोगों को कुछ इस तरह का दिखा करेगा और इसी गाड़ी के साथ इसको रिवील किया जाएगा। इतनी सारी खबरें इस गाड़ी की जो आना शुरू हुई है, यहाँ से लगता है कि इसका जल्दी ही इसको ग्लोबली डेब्यू किया जाने वाला है। जहां तक है खबरों की माने तो 15 अगस्त को इस गाड़ी को डेब्यू कर दिया जाएगा। पुलिस के पास आप लोगों ने अक्सर काफ़ी पुरानी बेकार सी कबाड़ा सी गाड़ियां देखी होंगी, लेकिन लद्दाख पुलिस में आपको नेक्स्ट जनरेशन क्रेटा देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि पुलिस force भी खुद को एडवांस करने लगी है। सिर्फ लद्दाख पुलिस ही नहीं, गोवा पुलिस ने भी खुद को एडवांस किया है। कैसे? अपनी force में KM 3000 और KM 4000 electric motorcycles को ऐड करके। ये इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल्स में जो KM 3000 है सॉरी, इसकी रेंज है 120 किलोमीटर मैक्सिमम इको मोड में अगर आप चला रहे हो तो। सिटी मोड में चलाओगे तो 95 किलोमीटर रेंज है, स्पोर्ट में चलाओगे तो 60 किलोमीटर रेंज है। इसी तरह से KM 4000 की रेंज है 150 किलोमीटर इको मोड में, सिटी मोड में 110 किलोमीटर और स्पोर्ट मोड में 90 किलोमीटर। तो हर कोई इलेक्ट्रिफिकेशन। आगे बढ़े, इनोवा के प्राइसेस को अभी हाल ही में बढ़ाया गया था और अब वापस से अगले महीने प्राइसेस इसके बढ़ने वाले हैं, तो अगर आप प्लान कर रहे थे इनोवा लेने का तो पहले ही ले लो तो बेहतर है, थोड़ा बहुत पैसा बच जाएगा। डस्टर जो है बिकना काफ़ी लगभग बंद ही हो गई है। एक तो डीजल डिसकंटिन्यू कर दिया, सिर्फ पेट्रोल में मिलती है, नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च की नहीं है, तो इसकी सेल बिल्कुल नीचे आ चुकी है। अब renault वाले इसको बंद करने वाले हैं और अगले साल के आखिर तक इसकी नेक्स्ट जनरेशन इंडिया में लाने वाले हैं। ये काम अगर ये लोग पहले कर लेते तो डस्टर अपनी सेगमेंट में कहीं तो कोई स्टैंड लिए होती। tata वालों ने नेक्सॉन इलेक्ट्रिक को नेपाल में लॉन्च किया है 36 लाख रुपए में, मतलब इंडियन करेंसी के हिसाब से नहीं, नेपाली रुपीस के हिसाब से वहां पर ये 36 लाख रुपए में मिलती है। बाकी कोई वैसा चेंज नहीं किया गया है, जो हमारी है वो उनकी है। आगे बढ़े तो skoda कॉडियक के फेसलिफ्ट को भी टेस्ट करते हुए देखा गया है, तो यहां से साफ है कि ये जल्दी ही इंडिया में लॉन्च होने वाली है। नेक्स्ट जनरेशन स्कॉर्पियो की बाहर से इमेजेस तो आपने कई सारी देखी होंगी, लेकिन पहली बार इसके इंटीरियर की इमेजेस निकलकर सामने आई हैं, जिसमें रूफ माउंटेड स्पीकर्स जैसे थार में है वैसे आप देख सकते हो। तो जिस तरह से XUV 700 में काफ़ी कुछ नया मिलने वाला है, स्कॉर्पियो में भी काफ़ी कुछ नया मिलने वाला है। hyundai वाले जो माइक्रो SUV launch करने वाले हैं जिसका नाम कैस्पर होगा, इसके इंटीरियर को भी देखा गया है, जिसकी इमेजेस आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। लॉन्च होने वाली बजाज पल्सर 250F को भी टेस्ट करते हुए देखा गया है, जिसमें आप काफी हद तक इसकी डिजाइन डिटेल्स का अंदाजा लगा सकते हो। आगे बढ़ते हैं तो tata मोटर्स ने Express T electric vehicle sedan को लॉन्च कर दिया है। ये 9.75 लाख रुपीस से शुरू होकर 9.9 लाख रुपीस तक की मिलती है। तो ये और एक इलेक्ट्रिक ऑप्शन जो है, तो आप खुद देख सकते हो कि खबरों में इलेक्ट्रिक खबरें कितनी हैं। इस एक्सप्रेस टी सेडान में एक तो 16.5 किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है, जिसके साथ 165 किलोमीटर की रेंज क्लेम की जाती है, और दूसरा है 21.5 किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है, जिसके साथ 213 किलोमीटर की रेंज क्लेम की जाती है। इस रेंज से याद आया कि tata वाले अल्ट्रोस का भी इलेक्ट्रिक वर्जन लॉन्च करने वाले हैं, जिसकी रेंज लगभग 400 से 500 किलोमीटर होगी। अगर ये न्यूज़ सही है तो अल्ट्रोस इलेक्ट्रिक में भी काफ़ी धूम मचाने वाली है। तो न्यूज़ तो बस यही थी, काफ़ी लंबा हो गया होगा ये वीडियो, लेकिन जैसा भी है अब कोशिश करूंगा कि वीडियोस आप लोगों को रेगुलर मिलते रहें, संडे वाले और जो बीच में मिलते थे वो सभी भी। तो चलिए इस वीडियो में तो बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।